हलो नमस्कार मैं डॉक्तर नौल पटेल डर्मेटलोजिस्ट है ट्रास्पार्म सर्जन और अक्लिक राइगर चतिस करें आज मैं बात करने वाला हूं जैसा क्या फोटो में देख रहे हैं इसको अधिकतर लोग क्रीमी से हुआ है सोचते हैं आज इसके बारे में छोटा एक इन जैसा क्या फोटो में देख रहे हैं यह सफेज सफेद लेकिन दूधिया सफेद नहीं होता है हलका सा इसकीन कलर से थोड़ा सफेद होता है और इसको अधिकतर पेरेंट्स गावाले या लगबग माने चले कि 90% लोग मानते हैं कि यह क्रीमी के कारण हुआ है ठीक है क्रीमी को चहरे में सफेद दाग जैसे बाल जढ़ने की समस्या खुजली और सिर में डेंडरफ की सिकायत हो सकती है यह सारे एक बीमारी के पार्ट है इनमें आपको करना क्या चाहिए क्रीमी की दवा जैसे आपने दिया है तो हर 6 मेने में दे सकते हैं इसके सांती साथ में आपको क क्लिंजर से चेहरा दोने के लिए एंटी फंगल सोप या कीटो कुना जोल सिंपू का इस्तमाल आप अपने बाल को दोने के लिए और उसी के जाग को चेहरे में लगाके 2-3 मेट रखें ऐसे आप सप्ता में 3 बार करिए आप अगर 15-20 दिन में अपने दाग में कोई डियागनोसिस नहीं होगा आप अपने डियागनोसिस को कंसल्ट करें अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक से और सब्सक्राइब करें धन्यवाद